तो बहुत दिन बाद मेरी चानल पर फिर से वीडियो आ रही है तो सौरी मुझे माफ कर देना मैं बहुत लेट पर वीडियो अपलोड गरती हूं बट ये बाद मैं बहुत बार बोल चुक्किन कि मैं एक्टिव रहूंगी पर पता नहीं अब ये मेरे उपर है वीडियो आगे मैं कितना एक्टिव हूं और कितना एक्टिव नहीं हूं तो छोड़ो हो सब आज का वीडियो होने वाले कोरियन मेकप लूप ये वीडियो पर बहुत दिनों से सोच रही थी और एक वो फेक बैंक्स होता है वो भी मैंने और करके रखी थी बट तब मेरा हेर का कलर ब्लैक तो फिर भी काम चला लेंगे उससे ही तो चलो सुरू करते वीडियो को और वीडियो एन तक जहुर देखना और पता नहीं मैं कैसे मेक अप करूंगी तो चलो चलते हैं मेकप के आगे बनने से पहले स्किन केप तो हमारे स्किन के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है तो आज मैं अप्लाइ करने वाली वह है इस मामा आर्ट का हनी वालाई फेश वर्स आप लोग ऐसा फेश वर्स यूज़ करते होंगे जो हमारे स्किन को बहुत जादा कर देते होंगे और आप लोगों में से ऐसे लोग भी होंगे जो ऑईल मॉस्टराइजर एपलाई कर देते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा मत करो इसलिए तो मामात लाए है दा हनी मलाई फेश्वर्स यह फेश्वर्स हमारे स्किन पर जितना भी डर्ट होता है उसको इजीली निका लगता है फेश्वर्स तो हो गया मॉस्टराइजर के लिए मैं अपलाई करने वाली हूँ दिस मामात का हनी मलाई ओयल फ्री मॉस्टराइजर यह दोनों प्रोड़क्त ही नियूली लांच प्रोड़क्त है और बहुत लोगों को ऐसा भी लगता है हमारे स्किन पर अपलाई अब करने यह दो अप्रोड़क्त है और आपको अबस्ट के अगर गवी स्टोर तो वहां पर भी आपको मिल सकता है और मैं याप एक कूपन कोड मेंशन करिए इसको यूज करके आपको 20% डिसकाउट मिलेगा बट्यसिप मामार्थ के वेबसाइट पर भी अबलेवल है जल्दी से जाओ बाइ करो डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो चलो मेकप के तरफ बढ़ते हैं तो उससे पहले मैं अपना आउटफिट चेंज करके आते हैं एक्दम कोरियन बन जाती हूँ तो वन टू थ्री पता नहीं ट्रांजिशन कैसी हुई है तो अभी मेकप अपने मैं अपनों कुछ दिखाना जाती हूँ ओ यार यह यह मैंने ओडर किया था बैंक्स अब यह ऐसे अभी पदा रिवे कैसी दिख रही हूँ बट यह मैं एंड में लगांगी क्योंकि इसके उपर मेकप करना तो बहुत मुस्किल है यार आप बताओ मैं ऐसा कट करवा मैंने करा सकती क्योंकि मुझे नहीं पसनते हैं यह से मुझे अंदर मतब आखों के उपर नहीं अच्छा लगता तो यह मैं बाद में पहलोंगी क्योंकि मेकप करने में दिक्कत होगी तो उससे पहले ना मैं एक मेकप ट्षी तोरियल देखियों एक यूटूब पे Korean makeup वादी तो उसको मैं follow करूंगी बट उससे पहले पहले base तयार कर लेते क्योंकि वहाँ पे सिर्फ eye makeup ही दिखाया है तो उससे पहले मैं अपना base के लिए foundation यूज कर रही हूँ तो foundation ले लेते हैं मैं face wash और मॉस्टराइजर तो लगा लिया हूँ तो और उसकी जवरत नहीं है इसको मेरे पास mirror ही नहीं है क्या देखके लगा हूँ आपको इसा भी foundation ले लो दन लगा लो अगर आपको भी करना है तो मैं मेरे पास mirror ही है यह यह mirror है मेरे मुझ पे देख रहे हूँ ना कितने सारे pimple आ गया है यह तो पूरा एकदम nozpean के तर आ गया है जाही नहीं रहा है दो दीन हो गया कि प्लीज कमेंट करके ने मत भूल न कि अःप कर तो अरीं वह दीन हो रहा है बाता नहीं ikon लगा ने थी झाल चाहिए कि नुसी आफ है कि मेरे अभी एक्जाम चल रहें तो मैं वीडियो तो बनाइव पारियो तो कि में कभी नहीं किया मैंने बहुत दिनों और उसे बहुत दिनों बाद आतागी स्टवित इसे तो मैंने थोड़ा सा फाउंडेशन गले में भी लगा ले क्यूटी वह ना फिर वह थोड़ा सा बेकार दिखेगा हां तो उसके बाद मैं अप्लाई करूंगी तो इतना कुछ कवरेज की मुझे जवरत भी नहीं है विडियो यह उनाए नहीं है बस मैं देखना जाती ओ मैं कैसी लिग게 तो मैं आपको साइड में एक वीडियो दिखा ती जो पिर एक फ़र से डाक्षिक लेके याप पिर एक ग्लीटर लगा दिया अब यह आइलेस कर ले तो है नहीं मेरे पास यह फॉल्स आइलेस भी नहीं है नीचे ग्लीटर को वाला वह काजल भी नहीं है लिप्स्टिक तो मुझे पता एक टेखनी को एप्लाई गरूंगी मैं ब्ल करते है चलो तो मैं एक पिंक शेड ले लूँगी मेरे पास अभी यह वाला है यह वाला ले रही हूं मैं यह शेड में जो दिखा है आप सबको वह ले लिया एंड आप भी ले लो अगर आप मेंटे ट्यूटर दिके बना रहे हो तो तो पूरे आइलीट पे लगा लगा लो मेरा तो यह शिमर शेड है मैं एक दूसरा ले रही हूं जिसमें सिमर है थोड़ा सा है और वो तो नीचे भी लगा लगा चुका है आप लोग देख सकते हूं मैंने पिंक शिमर शेड लेके पूरा आइलीट पे लगा चुकी हूं अब मैं एक कोईशा भी ब्रस ले लोंगी एंड देन मैं यह पिंक शेड़ो यूज कर यू दिस वाल यह वाली तो आपको इस अभी आपके पास पिंक शेड हो नॉर्मल सेट सीमर वाला मतले ना नॉर्मल सा लेना यह तो आई नहीं रही है पिर यहां पर अब मैं दूसरा पैलेट से एक लीटर ले लोंगी मैं यह वाली ग्लीटर से ले रही है आप सब को दिख रहा होगा मैं हातों से ही अपने अब आप लगा दूंगे कि यह लोगों ने ग्लीटर पेंशिल लिया था फिर नीचे लगा था घ्लीटर काजल लिया था साहिट तो मेरे पास वह तो है नहीं तो ही इसको ही मैं नीचे लगा दिया आप तो देख सेथ हुआ अपने आई लूग कंप्लीट है देख लिया करके जरूर बताना कैसी हुए अब इस आई भी कर लेते हैं क्योंकि और कोई आप्शिन नहीं मेरे पास चरू करके आते हैं अब मैं दोनों आई पर आई मेकप कर लिया है तो आप लोग देख सकते हो कैसी हुए फ्लीज बताना दोनों सिम्सिम हुई है या थे नहीं मुझे तो मुझे पता है मैं वैसे ही मैं भी ऐसी लगाती हूं उसके बाद मैं अभी मस्कारा प्लाय कर लोंगी क्योंकि मेरे पास आइलेश कलर भी नहीं है अब तो पूरा मेकप होई चुकी है अब थोड़ा सा पार्ट बागी है बस मुझे ब्लश लगाना बागी है क्योंकि गॉरियन में तो बहुत सार ब्लश लगाते हैं वो लोग पैसे उनके बाल रेड रेडी होता है तो यह मेरा तो नहीं है रेड तो मुझे ब्लश लगाना पड़ेगा आपको इस ब्लश ले सब्तों मैं एक लिक्विट ब्लश लगा दियुँँ आपको भी में ब्लश लगाऊ ना तो इसको ऐसे अपर डाइरेक्शन में लगाना ताफि यहां पे भी लग रखे यहां फूस चुकिए ब्लश लगाना अब बाकी है लिप्स्टिक की सब कुछ तो होई चुकिया सायथ मैं वह नहीं लगाऊंगी हाइलाइटर नहीं लगाऊं क्योंकि मुझे हाइलाइटर परसंद में नहीं और वो लोग लगाते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता बट मुझ के लिएक तेखनीक की उसकरने वाली हूँ उससे बहले मैं लिप्स्टिक लाती हूँ मेरे पास क्योंकि मेरे पास यहां पर टेबिल नहीं है एक च्छियर के अंदर ही सब कूछ इधर ऊधर रखा हुआ है बट मैं लाना बूलगी तो लिप्स्टिक ले आते हैं फिर टेकनि अंदर लगा लोंगी देखो आप लोग ऐसे अंदर अंदर लगा लो इसके बाद मेरे पास जगाई नहीं है यार रिप्स को रख दो एक कंसीलर लो कोई सा भी जादा मत कंसीलर लवा देना किर डॉट डॉट करके पूरे लिप्स पे लगा लो देन एक ब्यूटी ब्लेंडर लेके प्लेंड कर लो अब होई चुके थोड़ी सी अजीव लग रही है तो उसके लिए मैं फिर से लिप्स्टिक ले लूँगी सौरी मैं थोड़ी कि इस लिप्स्टिक ले लूँगी तो देख सकते आप लो कैसे अंदर से था सब पिंक होता है अब उन लोग ऐसा ही होता है हूँ आई ऐसा कमेंट करके बताना अब इसको रखावटऊंगी एन एक ग्लॉस लगा लूँगे आपके पास कोईसा भी लोस हो तो आप लगा सकतीओ देख सब्सक्ति हो यास तो मेरी मेकप रेड़ी हो चुकि अब मैं कोरियन बन चुकी हOU बार मुझे करना पड़ेगा मैं कैसे करूंगी मुझे नहीं पता ख्लिप यहां पर सेट करके आती हूँ फिर आप लोगों को मेरा फाइनल लुक दिखाती हूँ चलो सो गाइस आप लोगोने तो लुक देखी लिया होगा तो यह लुक कैसे लगी प्लीज बताना और मैं पता में कैसी लग हुई मुझे भी नहीं पता अजीब सी लग लग हुई और तो पूरा ह constraint प्लीज ब्लीज वीडियो के शेयर जरूर करना तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू फॉर वाचिन बाबाई एंड सब्सक्राइब भी कर दे रहा हूं बाबाई